गुड इवनिंग बच्चों। आज मज़ा आ रहा है बेटा। और भी धीरे धीरे हम लोग पार्टिसिपेंट्स को बढ़ाएँगे। कोई बात नहीं बेटा, स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। और हम लोग इस आ, कल लास्ट जो हम लोग पढ़ रहे थे वो पढ़ रहे थे unit vector. What is the unit vector? तो लास्ट टाइम पे भी मैंने बताया था बेटा, यूनिट वेक्टर एक ऐसा वेक्टर है जिसका मैग्नीट्यूड वन होता है और ये ओनली ऑन किसी भी वेक्टर की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज हो रहा होता है। ये एक ऐसा वेक्टर है जो जिसका मैग्नीट्यूड वन होता है। हाँ एक मिनट, कुछ बच्चों का विद्यासागर, विद्यासागर बच्चे म्यूट करिए अपना आपको, मैं सबको म्यूट कर देता हूँ। हाँ ठीक है, अब ठीक है, अब मेरी आवाज को सुनिएगा पहले, ठीक है बेटा। चलिए बच्चों, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं बेटा यूनिट वेक्टर की। तो यूनिट वेक्टर होता क्या है, सबसे पहले हम इस चीज के बारे में बात करेंगे और ये क्या चीज को स्पेसिफाई करता है इस चीज के बारे में हम लोग बात करेंगे बेटा। तो यूनिट वेक्टर एक ऐसा वेक्टर है जिसका मैग्नीट्यूड वन होता है और इसका यूज बस ओनली ऑन किसी भी वेक्टर की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए होता है बेटा। जनरली हम जब क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे वेक्टर्स के, तो वहाँ पे हमें ऐसे कई क्वेश्चन पड़ेंगे जहाँ पे हमें किसी वेक्टर की डायरेक्शन को यूज करना पड़ेगा। और जब भी हमें किसी भी वेक्टर की डायरेक्शन को निकालना पड़े तो वहाँ पे हम लोग यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला यूज करते हैं और यूनिट वेक्टर को निकालते हैं। तो इस चीज को याद रखिएगा बेटा। तो मैंने दो चीजें बताई, यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना होता है बेटा, मैग्नीट्यूड होता है वन और it represents the it represents the direction of a given vector, किसी भी वेक्टर के डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा होता है बेटा, ठीक है। अब यहाँ पे आगे बात कर रहे होते हैं, देखिए किसी भी वेक्टर की बात करूँ, कोई भी वेक्टर है हमारे पास, तो उस वेक्टर को रिप्रेजेंट करने के लिए दो चीजों की रिक्वायरमेंट होती है। एक होता है मैग्नीट्यूड और दूसरा हमारे पास डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट होती है बेटा, मैग्नीट्यूड और दूसरा डायरेक्शन। अब बात आती है, कोई भी मान लेते हैं हमारे पास एक वेक्टर है, ए वेक्टर है, और इस वेक्टर को मेरे को रिप्रेजेंट करना है। ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड मैं किस तरीके से रिप्रेजेंट करता था, मॉड ऑफ ए वेक्टर से मैं मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करता था। This is the magnitude of A vector, magnitude of A vector, है ना, और ये हमारे पास एक्चुअल में ए वेक्टर था। अब यहाँ पे देखिए, समझिए बेटा, तो वेक्टर को मैंने रिप्रेजेंट कर दिया ए वेक्टर और मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर को रिप्रेजेंट कर दिया मैंने मॉड ऑफ ए वेक्टर, और ये हमारे पास डायरेक्शन। मैंने आप लोगों को पहले ही डेफिनेशन के अंदर क्लियर कर दिया बेटा कि किसी भी वेक्टर की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करने वाला, किसी भी वेक्टर की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करना मतलब कि उस वेक्टर का यूनिट वेक्टर लेना होता है। तो अब यहाँ पे हम बात करते हैं this represents the unit vector. तो मैं यहाँ पे रिप्रेजेंट करूँगा A vector divided by magnitude of A vector, this represents the direction of A vector. ये हमें क्या बता रहा है बेटा, डायरेक्शन ऑफ ए वेक्टर। और डायरेक्शन मतलब कि यूनिट वेक्टर, और यूनिट वेक्टर का मतलब होता है यूनिट वेक्टर को हम लोग कैप सिंबल से रिप्रेजेंट कर देते हैं। मान लेते हैं अगर हमारे पास ए वेक्टर है तो ए कैप मैं लिखूँगा तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा बेटा, A cap is the unit vector of A vector. तो हमारे पास ए कैप जो होगा that is the A vector divided by magnitude of A vector. तो आप लोग डायरेक्टली फॉर्मूले को याद रखिएगा कि किसी भी वेक्टर का अगर आपको यूनिट वेक्टर निकालना है तो आप उसको ए वेक्टर ए कैप से सिंबल से रिप्रेजेंट कर देते हैं। जैसे ये A cap, this is the A vector divided by mod of A vector, मतलब कि मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर से डिवाइड कर लीजिए। तो इतना अगर हम लोगों को पता लग जाता है तो यूनिट वेक्टर का हमें मतलब पता है और हम लोग इस चीज़ को यूज कहीं पे भी कर सकते हैं बेटा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और बहुत ही जगहों पे यूज होगा यूनिट वेक्टर। तो हम लोग इस चीज़ के बारे में आगे की ओर, आगे जब क्वेश्चन आएँगे तो हम लोग इस चीज़ को पढ़ेंगे और कैसे करना है वो भी मैं आप लोगों को समझा दूँगा बेटा। जैसे यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, जैसे आप लोगों को मैंने अभी समझाया, unit vector represents the direction of a given vector. किसी भी वेक्टर की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए कौन से वेक्टर की रिक्वायरमेंट होती है, यूनिट वेक्टर की। और यूनिट वेक्टर निकालने का जो फॉर्मूला होता है, यूनिट वेक्टर निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है गिवन वेक्टर, गिवन वेक्टर जो भी हमारा वेक्टर है जिसका हमें यूनिट वेक्टर निकालना है वो vector divided by magnitude of that vector, magnitude of vector, उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड बेटा। तो ये हमारा, ये हमारा फॉर्मूला है जो कि हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया बेटा। ये हमारे पास ए वेक्टर जो वेक्टर का मैग्नी यूनिट वेक्टर हमें निकालना था, ये मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर और ये हमारा ए कैप। आई होप आप लोगों को इतना पॉइंट समझ में आ गया होगा। यूनिट वेक्टर क्या होता है ये चीज आप लोगों को क्लियर हो चुकी होंगी बेटा। आगे की ओर स्लाइड की तरफ चलते हैं बेटा। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास ये, हमारे पास ये फोर्स वेक्टर है बेटा। फोर्स वेक्टर क्या दे रखा है, 10 newton in east direction, 10 newton in east direction. Bhupesh पूछ रहे हैं कि मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे बेटा। मैग्नीट्यूड मैं अभी आप लोगों को बताऊँगा बेटा मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे। हालाँकि मैंने लास्ट लेक्चर में भी बताया था, अगर चले फिर भी एक बार आप लोग उस लेक्चर में भी देख सकते हो, मैं अभी आप लोगों को बता भी दूँगा। फिलहाल अभी हम इस चीज को डिस्कस कर लेते हैं, फिर मैग्नीट्यूड के बारे में आप लोगों को बता दूँगा बेटा। देखिए यहाँ पे फोर्स वेक्टर, ये फोर्स वेक्टर है बेटा, ये हमारे पास फोर्स वेक्टर है। ये जो चीज है, ये 10 न्यूटन जो है ये मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये किसके रिप्रेजेंट कर रहा है बेटा, मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रहा है। और ये डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये क्या चीज रिप्रेजेंट कर रहा है, डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब ये डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये हमारा मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये क्या चीज रिप्रेजेंट कर रहा है, मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो अगर मेरे को, अगर मेरे को यूनिट वेक्टर चाहिए, मतलब कि एफ कैप चाहिए, एफ कैप चाहिए, ये हमें क्या बता रहा है, unit vector of, unit vector of force, unit vector of force हमें बताना बेटा। तो यूनिट वेक्टर ऑफ फोर्स हमें ओनली ऑन किस चीज को बताता है बेटा, ओनली ऑन हमें डायरेक्शन ऑफ फोर्स बताएगा, डायरेक्शन ऑफ फोर्स।
अब यहाँ पे बात करें डायरेक्शन ऑफ फोर्स जो होगा बेटा वो इन द ईस्ट, मतलब कि ईस्ट जो डायरेक्शन होगी बेटा, जो ईस्ट डायरेक्शन होगी वो हमारा, जो ईस्ट डायरेक्शन होगी वो हमें यूनिट वेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। एफ कैप जो है वो हमें बता रहा होगा ईस्ट डायरेक्शन को। अच्छा, मैग्नीट्यूड वन होगा तो ये मैंने वन न्यूटन लगा दिया, तो ये हमारा यूनिट वेक्टर होगा in east direction, this represents the F cap unit vector. ठीक है, फोर्स वेक्टर का यूनिट वेक्टर हमें एफ कैप रिप्रेजेंट कर रहा है, that is the one east. I hope आप लोगों को समझ में आ गया, one newton in east direction बेटा। ठीक है, अब बात आती है, एक बच्चे ने क्वेश्चन पूछा था कि सर <coughs> मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे, तो मैग्नीट्यूड के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं बेटा हमारे पास एक ए वेक्टर है, ए वेक्टर है हमारे पास three I cap four J cap plus five K cap, ये हमारे पास एक ए वेक्टर है और इस वेक्टर का मेरे को मैग्नीट्यूड निकालना है। एक बच्चे ने क्वेश्चन पूछा, इस वजह से मैं मैग्नीट्यूड बताता हूँ। तो इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड को मैं इस तरीके से रिप्रेजेंट करूंगा, मॉड ऑफ ए वेक्टर, और मैग्नीट्यूड निकालने का फॉर्मूला होगा बेटा, जो ये आई कैप का जो कोएफिशिएंट है, हाँ मैग्नी यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड हमेशा बेटा वन होगा बेटा, यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड हमेशा वन होगा बेटा। अब यहाँ पे ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालना है तो थ्री का होल स्क्वायर प्लस फोर का होल स्क्वायर प्लस फाइव का होल स्क्वायर। जैसे हमारे पास ये वेक्टर दे रखा है, ये हमारा ए वेक्टर दे रखा है three I cap plus four J cap plus five K cap, तो this is the under root three का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर हो जाएगा बेटा। तो ये हमारे पास अगर मैं इसको सॉल्व करके निकालता हूँ बेटा, सॉल्व करके निकालता हूँ तो यहाँ पे नाइन आ जाएगा, सिक्सटीन आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो इस तरीके से अगर मैं सॉल्व करके पुट करूँ तो ये ट्वेंटी फिफ्टी के आसपास आ जाएगा, फिफ्टी आ जाएगा बेटा। ये नाइन और सिक्सटीन, ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव फिफ्टी, तो ये आ जाएगा under root fifty. This is the magnitude of a vector, this is the magnitude of a vector. आप लोगों ने निकालना था ए का मैग्नीट्यूड बताइए, तो इस तरीके से हम लोगों ने निकाल लिया। हाँ बिल्कुल फाइव वन रूट टू आ जाएगा बेटा, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये चीज आपको क्लियर हो चुकी है। शुभम आपका क्वेश्चन था कि यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड हमेशा वन होता है, बिल्कुल यूनिट वेक्टर का नाम ही इस वजह से यूनिट वेक्टर पड़ा क्योंकि उसका मैग्नीट्यूड हमेशा वन रहेगा, मैग्नीट्यूड हमेशा बेटा वन रहेगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है बेटा, आगे की ओर चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं बेटा, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चल रहे हैं हम लोग। अब देखिए, अब इस चीज को समझिएगा, इस चीज को समझिएगा। देखिए अगर हमारे पास नेक्स्ट जो टॉपिक है, how do you represent vector along three dimension, three direction में रिप्रेजेंट कैसे करोगे, तो आप लोगों को ये क्लियरली विजुअलाइज हो रहा होगा, ये डायग्राम आप लोगों को क्लियरली विजुअलाइज हो रहा होगा। ये आपको थ्री एक्सिस दिखाई दे रही हैं, ये Y axis, this is the X axis and this is the Z axis. It depends on you, आप एक्स एक्सिस इसको ले लो, आप वाई एक्सिस इसको ले लो, जेड एक्सिस इसको ले लो, ये डिपेंड करता है, आप किसी भी एक्सिस को किसी भी डायरेक्शन में ले सकते हो, बट उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर लिखना पड़ेगा फिर। अब यहाँ पे देखिए, अगर मैंने इसको वाई एक्सिस, इसको मैंने एक्स एक्सिस और इसको मैंने जेड एक्सिस लिखा। अब मेरे पास एक वेक्टर है, मैंने ये वेक्टर मैंने मान लिया, ये हमारे पास, ये हमारे पास एक वेक्टर है, है ना। अब ये वाला वेक्टर है बेटा, अभी एक बच्चे ने क्वेश्चन पूछा, उस चीज का आंसर मैं अभी बताऊंगा। फिलहाल मान लेते हैं एक बच्चे का क्वेश्चन ये था, आ, मोहित, मोहित का क्वेश्चन ये था कि ये सर यूनिट वेक्टर के पास यूनिट भी होती है। बिल्कुल होती है बेटा। जैसे इस चीज को अभी मैं एक्सप्लेन करूंगा, देखिए इस चीज को मैं अभी एक्सप्लेन करता हूं, बट बच्चे का क्वेश्चन का आंसर मैं पहले दे दूं। देखिए एफ कैप निकाला था अभी आपने, वन न्यूटन इन ईस्ट निकाला था अभी, तो वन न्यूटन ईस्ट, देखिए वन फोर्स की यूनिट क्या होती है बेटा, न्यूटन। चाहे वन न्यूटन हो चाहे फाइव न्यूटन हो, यूनिट तो लगाने से ही आप पहचान पाओगे ना फिजिकल क्वांटिटी को, तो यूनिट होगी बेटा। मैग्नीट्यूड हमेशा वन होगा, बट मैग्नीट्यूड हमेशा वन होगा, बट यूनिट भी रिप्रेजेंट करनी जरूरी होगी बेटा आपको, है ना। तो ये बात ध्यान रखिएगा बेटा, ठीक है। <coughs> अब हम बात करते हैं बेटा इस वाले टॉपिक पे कि हम किसी भी वेक्टर को थ्री डायमेंशनली किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो मैंने आप लोगों को बताया कि ये वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस, ये हमारे पास जेड एक्सिस है बेटा, ठीक है। आप लोग क्वेश्चन जो भी पूछो, आप लोग बोल के पूछोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, और बोलने के बाद आप अपने माइक को म्यूट जरूर कर लीजिएगा बेटा, माइक को जरूर म्यूट कर लीजिएगा बोलने के बाद, ठीक है। क्वेश्चन सुन लूंगा मैं, आप लोगों का रिप्लाई उसी टाइम कर दूंगा। तो अब यहाँ पे देखिए हमारे पास एक वेक्टर ये रहा, एक वेक्टर हमारे पास ये रहा, और इस वेक्टर को, इस वेक्टर को मैंने इस तरीके से रिप्रेजेंट कर दिया। ये हमारे पास ए वेक्टर है बेटा, ये हमारा ए वेक्टर है, ये हमारा ए वेक्टर है। अब यहां पे देखिएगा, निशा माइक को म्यूट करिए बेटा, ठीक है। अब यहां पे देखिए, समझिएगा, यहां पे अगर आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देख पा रहे हो तो यहां पे ए वेक्टर तो आपको ये दिख रहा है, ये आपको ए वेक्टर तो दिख रहा है, बट अब बात आती है कि हम लोग इस ए वेक्टर को थ्री डायमेंशनल एक्सिस में कैसे रिप्रेजेंट करें बेटा। तो अब यहाँ पे देखिए, इस ए वेक्टर का एक कंपोनेंट होगा बेटा इस एक्सिस की तरफ, ये एक्सिस, ये ब्लैक कलर के शायद उससे आपको रिप्रेजेंट नहीं हो रहा हो, मैं आपको एक बार यहाँ से मैं दूसरे कलर के पेन से रिप्रेजेंट कर देता हूँ। ये मैं येलो कलर के पेन से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ बेटा। देखिए बेटा, इस वेक्टर का, इस वेक्टर का एक कंपोनेंट होगा बेटा इस तरीके से, ये होगा हमारा वाई कंपोनेंट, ठीक है बेटा। इसको मैं एरो से रिप्रेजेंट कर देता हूं, ये हमारा ए वाई होगा। दिखाई दे रहा है क्या बेटा आप लोगों को? ए वाई आप लोगों को ऑब्जर्व हो पा रहा है? ए वाई आप लोगों को ऑब्जर्व हो पा रहा है? ये ए वाई हो गया बेटा, ए वाई मैंने यहाँ रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है बेटा। ऐसे ही मैं इसको यहाँ पे मैं स्काई ब्लू कलर को ले लेता हूँ, यहाँ पे इस डायरेक्शन में ये हमारा हो जाएगा बेटा ए एक्स, ये हमारा हो जाएगा ए एक्स, ठीक है बेटा। ऐसे ही हमारा ये हो जाएगा, ये वाला कंपोनेंट, ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा ए जेड। तो अब देखिए हमारा जो ए वेक्टर बन रहा है, ये ए वेक्टर बन रहा है तीन कंपोनेंट से। कौन कौन से कंपोनेंट है बेटा, कौन कौन से कंपोनेंट है? एक ए वाई है, ए वाई कंपोनेंट किस एक्सिस के अलोंग है? वाई एक्सिस के अलोंग है। ए एक्स है बेटा, वो किस एक्सिस के अलोंग है? एक्स एक्सिस के अलोंग है। ए जेड जो है वो हमारा किस एक्सिस के अलोंग है बेटा? जेड एक्सिस के अलोंग है बेटा। तो अभी यहाँ पे हमें तीनों कंपोनेंट का यूज करना पड़ेगा, तीनों कंपोनेंट का यूज करना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंग हम ए वेक्टर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं बेटा। तो ये हमारा होगा A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap. This is the representation of A vector. हम ए वेक्टर को इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। आई होप आप लोगों को ये चीज समझ में आई होगी। अगर आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो, अगर आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो इस डायग्राम के अंदर देखिए, ये आपका ए वेक्टर है, ये आपका ए वेक्टर है। इस ए वेक्टर का आपने ये डायरेक्शन निकाली, ये डायरेक्शन आपकी वाई डायरेक्शन में कंपोनेंट लिया, ये हमने जेड एक्सिस के अलोंग कंपोनेंट ले लिया और ये हमारे पास एक्स एक्सिस के अलोंग कंपोनेंट हो गया। तो इस तरीके से हमने ए वेक्टर को रिप्रेजेंट कर दिया बेटा। ए वेक्टर का मतलब हो गया A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap. इस तरीके से आप रिप्रेजेंट कर सकते हो। अब बात आती है A X, A Y, A Z हम कैसे लेंगे, ये हम लोग बाद में बात करेंगे। अगर मैं फॉर एग्जाम्पल मेरे पास मान लेते हैं, मैं लिखता हूं कि मेरे पास एक एफ फोर्स है, मेरे पास एक एफ फोर्स है, ये F force three I cap plus two J cap plus five K cap, ये अगर हमारे पास गिवन दे रखा है बेटा, तो ये वाला जो होगा ये एफ वेक्टर का ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा, this is F X, this component will be F Y and this component will be F Z, this component will be F Z. तो ये हमारे पास फोर्स वेक्टर हो गया और ये हमारा एक्स कंपोनेंट, ये वाई कंपोनेंट और ये हमारा जेड कंपोनेंट। अब बात आती है कि एक्स कंपोनेंट कौन सा होगा सर? एक्स कंपोनेंट बेटा आई कैप का कोफिशिएंट होगा, जेड कंपो, जेड के कैप, जेड कैप का कोफिशिएंट जो होगा वो एफ वाई होगा और के कैप का कोफिशिएंट जो होगा वो हमारा एफ जेड होगा बेटा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये हमारा क्वेश्चन बनता है। इस तरीके से मैं, अ, किसी भी वेक्टर को थ्री डायरेक्शन में रिप्रेजेंट कर सकता हूं। आई होप आप लोगों को इतना पॉइंट समझ में आता होगा बेटा। नेक्स्ट हम आगे की ओर चल रहे हैं, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं बेटा। नेक्स्ट स्लाइड में, अ, यहाँ पे एक और चीज इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा। Rectangular unit vectors are the unit vector along the positive and negative direction of the axis coordinate system. तो इस चीज को समझिएगा, इस चीज को समझिएगा। देखिए अगर मैं मान लेता हूं कि ये हमारे पास एक्स, वाई और ये जेड, ये ये मेरे पास एक्स एक्सिस, ये हमारे पास वाई एक्सिस और ये हमारे पास जेड एक्सिस है बेटा। अब यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। ये मैंने एक यूनिट वेक्टर, एक यूनिट वेक्टर एक्स एक्सिस के अलोंग रिप्रेजेंट करूँगा, तो मैं इसको रिप्रेजेंट करूँगा आई कैप सिंबल से। This is the I cap symbol which is used to represent the direction of X axis. I cap जो है वो हमें एक यूनिट वेक्टर बताता है जो कि एक्स एक्सिस के अलोंग है। आई कैप क्या है बेटा? एक यूनिट वेक्टर है जो कि एक्स एक्सिस के डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, ओनली ऑन डायरेक्शन रिप्रेजेंट कर रहा होता है, क्योंकि इसका मैग्नीट्यूड कितना होता है बेटा? वन यूनिट मैग्नीट्यूड होता है। इसका मैग्नीट्यूड कितना होता है बेटा? इसका मैग्नीट्यूड होता है वन। अच्छा, इसके अलावा अगर मैं बात करूँ इसकी, तो ये हमारा हो जाएगा J cap. This is the unit vector along Y axis, this is the unit vector along Y axis. मतलब कि इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा बेटा? इस वाले वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना हो गया? वन होगा। और ये डायरेक्शन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, किस डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है? वाई एक्सिस की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो अगर मैं कभी भी जे कैप को देखिए, अब यहाँ पे मैं एक और बता देता हूँ, K cap, this is the K cap, ये हमारा के कैप मैंने लिखा बेटा। और ये के कैप किस डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है? जेड एक्सिस को रिप्रेजेंट कर रहा है। और इसका मैग्नीट्यूड कितना है बेटा? वन है। इसका मैग्नीट्यूड कितना है? वन। और ये डायरेक्शन किसकी डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है? जेड एक्सिस को। तो अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो I cap, J cap and K cap, ये क्या चीज है? ये आई कैप जो है एक्स एक्सिस की unit vector along X axis, मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे unit vector, this is the unit vector along, along X axis हो जाएगा बेटा। अगर कभी भी आपसे बोला गया कि हमारे पास चार फोर्सेस का नेट रिजल्टेंट एक unit vector along X axis आता है, जैसे फॉर एग्जांपल इस चीज को समझिएगा, आगे क्वेश्चन में यूज होता है बेटा ये। जैसे फॉर एग्जांपल आपसे बोला गया कि आपके पास चार फोर्सेस हैं, मैंने बोला आपके पास चार फोर्सेस हैं, कौन कौन से फोर्सेस हैं? F one vector plus F two vector और एफ थ्री वेक्टर और एफ फोर वेक्टर। इन सभी का जब रिजल्टेंट निकालते हो तो आपका जो नेट रिजल्टेंट आता है वो एक्स एक्सिस के अलोंग आता है और यूनिट वेक्टर आता है, एक्स एक्सिस के अलोंग यूनिट वेक्टर आता है। तो ये हमें आई कैप बताता है कि unit vector along X axis. तो इन सभी का जो नेट रिजल्टेंट है वो क्या बता रहा है बेटा? आई कैप एक्स एक्सिस के अलोंग के डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। ऐसे ही आपसे क्वेश्चन में बोला जा सकता है कि, कि बच्चों ये भी बोला जा सकता है कि आपसे कि ये चारों फोर्सेस का net resultant unit vector along Y axis होता है। तो बेटा तो आप इसको इन सभी का नेट रिजल्टेंट जो लिखोगे, इन सभी का जो नेट रिजल्टेंट लिखोगे वो हो लिखोगे जे कैप लिखोगे बेटा, जे कैप लिखोगे। तो अब यहाँ पे मैं ये जे कैप क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? Unit vector along, along Y axis, Y axis के अलोंग ये आपका यूनिट वेक्टर है बेटा।
ऐसे ही के कैप किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? K cap unit vector along, unit vector along, along Z axis. ये थोड़ा सा जूम पे थोड़ा सा लिखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है, तो कोई बात नहीं बेटा, इतना थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। आई होप इतना समझ में आ रहा होगा बेटा आप लोगों को। तो ये हमारे पास I cap, J cap, K cap, unit vector along positive X axis, J cap unit vector along positive Y axis, K cap unit vector along positive Z axis. अगर मैं यहाँ पे माइनस साइन लगा देता हूँ, यहाँ पे देखिए अगर सबके आगे मैं माइनस साइन लगा देता हूँ, यहाँ पे आई कैप पॉजिटिव है, अगर मैं इसके आगे माइनस साइन लगा दूँगा तो ये हमें बताएगा unit vector along minus X axis, unit vector along minus X axis. अगर मैं माइनस जे कैप लगा दूँगा तो यहाँ पे unit vector along minus Y axis, ऐसे ही माइनस के कैप लगा दूँगा तो unit vector along minus Z axis हो जाएगा। तो ये वेक्टर्स हमें जनरली डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज हो रहे होते हैं, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज हो रहे होते हैं बेटा। आई होप आप लोगों को इतना समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं बेटा। चलिए क्वेश्चन हमारे पास, कोई डाउट है बेटा किसी बच्चे का? साहिल राज डाउट, डाउट पूछ रहे हो आप, बोले साहिल राज, बोलिए डाउट। हाँ तो बेटा फिर तो वो हम कैप ही रिप्रेजेंट करेंगे तभी, अदरवाइज आई का कोई सिंबल का मतलब ही नहीं होगा कुछ। आई का कोई, जब तक हम लोग कैप नहीं लगाएँगे बेटा, जब तक हम लोग कैप नहीं लगाएँगे तब तक कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस होगा ही नहीं। अगर मैं आई लिख देता हूं कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं है। रिप्रेजेंट करने के लिए कैप लगाना जरूरी है बेटा, कैप लगाना यहाँ पे जरूरी होगा। तो कैप का मतलब आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है बेटा, इतनी बात आपको समझ में आती होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बेटा। नेक्स्ट एग्जाम्पल जो है वो क्या कहता है उस चीज को समझते हैं पहले, ठीक है। क्वेश्चन ये कहता है बेटा कि फोर्स वेक्टर जो है 10 newton along positive X axis. Question ध्यान से सुनिएगा और पढ़िएगा। पॉजिटिव एक्स एक्सिस, बहुत ही बेसिक से जा रहे हैं हम लोग, बहुत ही बेसिक, बस पहला बेस क्रिएट, क्रिएट कर लें, फिर तो हम लोग स्ट्रॉन्ग क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व करेंगे ही। Positive X axis, positive X axis को क्या चीज रिप्रेजेंट करता है बेटा? पॉजिटिव एक्स एक्सिस ये हमें बताता है I cap. Wait wait Sahil Raj बहुत अच्छे, ये हमें बताता है आई कैप। और कितने न्यूटन का फोर्स है? 10 न्यूटन का फोर्स है। तो वेक्टर हम लोग लिख सकते हैं F vector is equal to 10 newton along I cap. ये हमारा आंसर हो जाएगा बेटा, ये हमारा आंसर हो जाएगा। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है बेटा।
चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं बेटा। यहाँ पे बोला गया कि 10 न्यूटन, 10 न्यूटन जो है along negative X axis, negative X axis को हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं बेटा, माइनस आई कैप से रिप्रेजेंट करते हैं, और मैग्नीट्यूड कितना है 10 न्यूटन। तो फोर्स वेक्टर जो हो जाएगा हमारा माइनस टेन, या फिर ऐसे करते हैं 10 न्यूटन, 10 न्यूटन, और ये हमने लिख दिया माइनस आई कैप, तो ये हमारा आ जाएगा बेटा, और इसको हम लोग लिखेंगे minus ten newton I cap, इस तरीके से भी लिख दो तो भी चल जाएगा बेटा। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ठीक है, इजी क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी से सॉल्व करते हुए चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ये नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग खुद ही सॉल्व करिएगा बेटा, सभी बताएँगे, डिस्कशन डिस्कस करके बताइए जल्दी से, जल्दी से बताएँ इसका आंसर क्या होगा बेटा। हाँ बिल्कुल ऑप्शन डी, ऑप्शन डी, क्योंकि वेक्टर जो है फोर्स वेक्टर है 20 न्यूटन का है, और ये किस एक्सिस के अलोंग है, negative Z axis. Negative Z axis मतलब कि माइनस के कैप, तो मैं लिख सकता हूँ minus twenty newton into K cap. I hope समझ में आ गया होगा। तो ये 20 न्यूटन लगा लीजिए, आ जाएगा आपका आंसर। तो इतना आ गया होगा आप लोगों का आंसर बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बहुत ही easy ji, what are the different types of vector. देखिए अभी तक हम लोगों ने वेक्टर का बेस बनाया है, टाइप्स ऑफ वेक्टर और एक बार पढ़ते हैं। आपने एक यूनिट वेक्टर भी पढ़ा है, वो भी एक टाइप ऑफ वेक्टर ही था, बट फिर भी हम लोग अब टाइप्स ऑफ वेक्टर पढ़ेंगे। टाइप्स ऑफ वेक्टर देखिए जनरली हम लोग अगर मैं इंस्टीट्यूट में पढ़ाता होता था तो यहीं से स्टार्ट करते हम लोग वेक्टर का रिप्रेजेंटेशन बताते और फिर टाइप्स ऑफ वेक्टर पर जाते। तो ये बेसिक जो बेस जो है हम लोग ये मान के चलते थे कि आता होगा बच्चे को, बट मैं यहाँ पे ये सारी चीजें एक्सप्लेन इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप लोगों का एक बार बेस बन जाए। जैसे ही आप लोग एक फ्लो में आओगे आप लोगों को फिर थोड़ा सा बेसिक चीजें आप लोगों को स्किप भी करवा सकता हूं मैं, ठीक है ना बेटा। तो अब यहाँ पे what are the different types of vector, different types of vector क्या होता है, what are the different types of vector हमें यहाँ पे पढ़ना है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेक्टर क्या होगा, तो मेरे को टाइप्स ऑफ वेक्टर बताएँगे कुछ, बताइए बेटा। टाइप्स ऑफ वेक्टर पढ़ रखा होगा आप लोगों ने कईयों ने, चलिए कोई बात नहीं। हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, हाँ टाइप्स ऑफ वेक्टर की बात करें, टाइप्स ऑफ वेक्टर की बात करते हैं। चलिए बेटा ज्यादा टाइप्स की हम बात भी नहीं करेंगे क्योंकि ज्यादा इन चीजों में ही ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना। चलिए इक्वल वेक्टर्स की बात करते हैं। What are the equal vectors? Equal vector होंगे कौन से बेटा? इक्वल वेक्टर ऐसे दो वेक्टर जिनके जो जिनका मैग्नीट्यूड इक्वल हो और जिनके डायरेक्शन सेम हो, जो कि जिनका मैग्नीट्यूड इक्वल हो, जिसका डायरेक्शन सेम हो। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक ये दो लाइनें क्रिएट करी बेटा, ये दो पैरेलल लाइनें मैंने बनाई है यहाँ पे, है ना। ये इसको पैरेलल लाइनों को बनाने के लिए मैं थोड़ा सा इसका लाइन का यूज कर लेता हूँ। ये एक लाइन और हमारे पास ये हमारे पास दूसरी लाइन बेटा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, देखिए मैंने एक वेक्टर बनाया, ये हमारे पास एक वेक्टर मैं बनाता हूँ, ये हमारे पास एक वेक्टर बनाता हूं मैं, इस वेक्टर को मैंने बोला पी वेक्टर मैंने बोला, दूसरा वेक्टर मैंने बोला ये हमारा क्यू वेक्टर, ये हमारा क्यू वेक्टर। मैंने आप लोगों को पहले लेक्चर के अंदर बताया था कि बेटा वेक्टर की जो लेंथ होती है उसके मैग्नीट्यूड के प्रोपोर्शनल होती है, मतलब कि length is directly proportional to magnitude of vector, या फिर magnitude of vector is directly proportional to length. मैंने आप लोगों को प्रॉपर्टी बताई कि बेटा इक्वल वेक्टर तब होंगे जब मैग्नीट्यूड वाइज इक्वल होगा, मैग्नीट्यूड इक्वल होगा बेटा, और डायरेक्शन भी कैसी होगी बेटा, सेम होगी। और डायरेक्शन सेम कब होगा, जब थीटा दोनों वेक्टर्स के बीच में कितना होगा बेटा, जीरो डिग्री होगा। मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए, डायरेक्शन जीरो डिग्री होना चाहिए, तो ये दो प्रॉपर्टी होनी चाहिए। अगर आप लोग यहाँ पे दोनों वेक्टर्स को देख पा रहे हो, ये पी वेक्टर है और ये हमारा क्यू वेक्टर है बेटा, ये पी वेक्टर और ये क्यू वेक्टर। अगर आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देख पा रहे हो तो बेटा इन दोनों की डायरेक्शन क्या है बेटा, इन दोनों की डायरेक्शन तो आप लोगों को दिखाई दे रही है कि दोनों की डायरेक्शन कैसी है, सेम है डायरेक्शन, बट डायरेक्शन सेम है क्या, डायरेक्शन सेम है क्या, मैग्नीट्यूड दोनों वेक्टर्स का इक्वल है क्या, पी वेक्टर और क्यू वेक्टर का दोनों का वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड इक्वल है क्या, दोनों वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड इक्वल है क्या बेटा, मैग्नीट्यूड इक्वल नहीं है, क्योंकि दोनों वेक्टर्स की लेंथ अलग-अलग है। दोनों वेक्टर्स की लेंथ क्या है बेटा, अलग-अलग है। अब अगर हमारे पास ये लेंथ इक्वल नहीं है, थीटा दोनों के बीच में जीरो जरूर है, बट इन दोनों वेक्टर्स को मैं क्या बोलूंगा, अनइक्वल वेक्टर, इक्वल वेक्टर नहीं है बेटा, ये इक्वल वेक्टर नहीं है। तो अब मेरे को इक्वल बनाना है इन दोनों वेक्टर्स को, तो मेरे को क्या करना पड़ेगा बेटा, मेरे को क्या करना पड़ेगा, मैं यहाँ पे क्यू लाइन को और भी खींच के इसको इस तरीके से यहाँ तक बना देता हूँ। तो अब अगर आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देख पा रहे हो तो ये वाला पी वेक्टर और ये क्यू वेक्टर दोनों वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड इक्वल है, डायरेक्शन भी सेम है, दोनों की डायरेक्शन एक ही डायरेक्शन में रिप्रेजेंट हो रही है, इस तरीके से एरो से दोनों की डायरेक्शन सेम है बेटा। तो मैं ये बोलूंगा कि पी और क्यू वेक्टर्स इक्वल वेक्टर्स हुए बेटा। ध्यान रखिएगा, P vectors equal to Q vectors. जब भी मैं P vector equal to Q vector की बात करूंगा, जब भी मैं इस तरीके से रिप्रेजेंट कर रहा हूं P vector equal to Q vector, इसका मतलब ये हुआ कि P का मैग्नीट्यूड और Q का मैग्नीट्यूड इक्वल हुआ बेटा, P और Q दोनों का मैग्नीट्यूड इक्वल होगा और डायरेक्शन भी सेम होगी। डायरेक्शन ऑफ डायरेक्शन कैसी होगी बेटा, सेम डायरेक्शन होगी, किसकी, P और Q vectors की। थीटा कितना होगा P और Q के बीच में, जीरो डिग्री होगा, तभी ये दोनों इक्वल वेक्टर्स कहलाएंगे। तभी ये वेक्टर्स कैसे कहलाएंगे बेटा, इक्वल वेक्टर कहलाएगा। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे देखिए, ये यहाँ पे ये ए बी वेक्टर और ये हमारे पास सी डी वेक्टर, ये सॉरी ऐसे कर लेते हैं, ये हमारे पास ये ए बी और सी डी, ये मैंने यहाँ पे ए बी वेक्टर और ये सी डी वेक्टर इक्वल है, पी वेक्टर और क्यू वेक्टर इक्वल है, तो इन दोनों को नाम दे दिया है। तो दोनों चीजें प्रॉपर्टी इन दोनों की सेम हो रही है, तभी हम लोगों ने इक्वल वेक्टर कहा बेटा इसको, ठीक है। अच्छा एक बात बताइए, पैरेलल वेक्टर्स होता है, इक्वल वेक्टर्स तो हम लोगों ने पढ़ लिया, इक्वल वेक्टर्स में क्या क्या चीज सेम होनी चाहिए बेटा? मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए और थीटा कितना होना चाहिए? जीरो से जीरो होना चाहिए और डायरेक्शन कैसे होनी चाहिए? सेम। जीरो अगर डिग्री अगर एंगल हो जाता तो सेम हो ही जाएगा डायरेक्शन। तो अब यहाँ पे देखिए, अगर मैं एक क्वेश्चन और पूछूँ आप लोगों से कि पैरेलल वेक्टर्स किसको कहते हैं, पैरेलल वेक्टर्स किसको कहते हैं, पैरेलल वेक्टर्स किसको कहेंगे बेटा? ऐसे दो vector only on direction same होनी चाहिए, मैग्नीट्यूड से हमें कोई लेना देना नहीं है बेटा, मैग्नीट्यूड से हमें कुछ भी लेना देना नहीं है पैरेलल वेक्टर्स के लिए, है ना बेटा। ओनली ऑन क्या चीज सेम होनी चाहिए बेटा? डायरेक्शन सेम होनी चाहिए, डायरेक्शन शुड बी सेम होनी चाहिए पैरेलल वेक्टर्स के लिए। मैग्नीट्यूड चाहे कुछ भी हो, ज्यादा बड़ा कुछ भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे ड्रॉ करूं, यहाँ पे मैं यहाँ पे दोबारा से ड्रॉ करता हूँ, देखते हैं। देखिए मान लेते हैं मैंने ये एक लाइन ड्रॉ करी और दूसरी एक लाइन मैंने यहाँ पे ड्रॉ करी बेटा। ये दोनों वेक्टर्स मैंने एक, एक वेक्टर को मैंने ये ड्रॉ कर दिया, this is the P vector, this is the P vector, ये हमारे पास पी वेक्टर है, और दूसरा वेक्टर मैंने ये रिप्रेजेंट कर दिया। तो अब मेरे को बताएँ डायरेक्शन दोनों वेक्टर की सेम है या नहीं? पी वेक्टर और क्यू वेक्टर की डायरेक्शन सेम है या नहीं है बेटा? बोलिए बच्चों। बिल्कुल हाँ, तो पी और क्यू की डायरेक्शन सेम है। थीटा यहाँ पे कितना है बेटा? थीटा यहाँ पे है बेटा जीरो डिग्री। तो हाँ, क्वेश्चन बिल्कुल अच्छा है बेटा, equal vectors will also be a parallel vector, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है बेटा कि कोई भी दो इक्वल वेक्टर्स होंगे तो वो दोनों आपस में पैरेलल वेक्टर्स होंगे, पैरेलल वेक्टर्स होंगे बेटा। अब यहाँ पे देखिए एक स्टेटमेंट मैं आपको दूँगा, उसमें आप लोग जज करिएगा। पहले ये बताइए थीटा जो है ये जीरो डिग्री एंगल, इन दोनों के बीच में एंगल थीटा जीरो डिग्री है, और, अ, इन दोनों का मैग्नीट्यूड क्या सेम है क्या? तो ये पैरेलल वेक्टर्स होंगे। क्या ये इक्वल वेक्टर्स हो सकते हैं क्या बेटा? नहीं, इक्वल वेक्टर्स नहीं होंगे। तो अब मेरा एक स्टेटमेंट है बेटा, मेरा, मेरा एक स्टेटमेंट है, मेरे को इस स्टेटमेंट के बारे में बताइएगा बेटा, करेक्ट है या, अ, ट्रू है या फॉल्स है? All parallel vectors are equal vectors, all parallel vectors are equal vectors. Answer है बेटा no. All equal vectors are parallel vectors? क्या सभी इक्वल वेक्टर्स पैरेलल वेक्टर्स होंगे? बिल्कुल ट्रू, यस यस, बिल्कुल ट्रू। आई होप आप लोगों को ये दो स्टेटमेंट क्लियर हो चुके हैं, इक्वल वेक्टर और पैरेलल वेक्टर्स क्लियर हो चुके हैं बेटा। नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं बेटा, नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में क्या बोला गया है, अपोजिट वेक्टर्स। यहाँ पे देखिए अपोजिट वेक्टर्स, नेगेटिव वेक्टर्स और एंटी पैरेलल वेक्टर्स कह सकता हूं मैं इस चीज को। तो एंटी पैरेलल वेक्टर्स की डेफिनेशन कुछ और होती है, अभी हम बात करेंगे। पहले तो हम बात करेंगे अपोजिट वेक्टर्स की। देखिए किस चीज की बात करते हैं, ये एंटी पैरेलल वेक्टर्स, अ, तो ठीक है, बट अभी मैं दोनों में डिफरेंस भी बताऊंगा आप लोगों को। अपोजिट वेक्टर, अपोजिट वेक्टर क्या होता है बेटा, पहले तो हम इस चीज के बारे में बात करते हैं। देखिए मेरे को एक बात बताया, अगर मैंने अपोजिट वेक्टर का मतलब है दोनों के बीच में थीटा कितना होना चाहिए बेटा, 180 डिग्री होना चाहिए। अपोजिट वेक्टर का मतलब हो गया 180 डिग्री, थीटा 180 डिग्री होना चाहिए। दूसरा मैग्नीट्यूड कैसा होना चाहिए बेटा, सेम होना चाहिए। मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए दोनों वेक्टर्स का, जिन दो वेक्टर्स की बात कर रहा हूं मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे हमारे पास एक वेक्टर है बेटा ये है ना, ये हमारे पास एक वेक्टर है और एक दूसरा वेक्टर मैंने मान लिया कि ये वाला वेक्टर है बेटा, ये दूसरा वेक्टर है। अगर आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देख पा रहे हो, ये हमारे पास पी वेक्टर है और ये हमारे पास क्यू वेक्टर है। तो अगर आप लोग ध्यान से देख पा रहे हो तो दोनों के मैग्नीट्यूड वाइज, अगर मैं मैग्नीट्यूड की बात करूं, पी वेक्टर और क्यू वेक्टर दोनों का मैग्नीट्यूड की बात करूं बेटा, पी वेक्टर और क्यू वेक्टर का मैग्नीट्यूड, तो मैग्नीट्यूड बताइए इक्वल है या नहीं है इक्वल? मैग्नीट्यूड इक्वल होगा या नहीं होगा बेटा? इक्वल है मैग्नीट्यूड। अच्छा थीटा की बात करें तो थीटा मेरे को बताया कि थीटा कितना होगा बेटा, 180 डिग्री होगा। तो मैं इसको क्या बोल सकता हूं, ये दोनों कैसे होंगे बेटा, अपोजिट वेक्टर होंगे। कौन से वेक्टर होंगे, अपोजिट वेक्टर होंगे। और जब ये अपोजिट वेक्टर्स हैं तो इनको हम लोग रिप्रेजेंट किस तरीके से करेंगे, हमें, हमें इस चीज से मतलब है बेटा। अब देखिए P vector and Q vectors are opposite vector, तो अपोजिट वेक्टर को रिप्रेजेंट करने के लिए P is equal to minus of Q, Q vector लिखूंगा, तो ये होगा these two are opposite vectors, P and Q are opposite vectors, ये हो गया बेटा, ठीक है। अगर देखिए, अगर मैं जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं, जस्ट समझिएगा इस चीज को, देखिए समझिएगा, जैसे समझिएगा, मैंने माना कि मेरे पास एक, एक फोर्स है 2 न्यूटन का, और यहाँ पे चलिए मैं इसको ना 2 न्यूटन भी नहीं मानता, मैंने इस फोर्स वेक्टर को रिप्रेजेंट कर दिया। फोर्स वेक्टर जो है मान।